Hello friends, welcome to My Legal Code. I am Ashu R Lawania. जैसा कि पता है पीसीएस के एग्जाम्स का दौर चल रहा है और polity is one of the major parts. और पॉलिटी के बारे में मैं आपको बता दूं, पॉलिटी सिर्फ पीसीएस के एग्जाम में ही नहीं बल्कि ऑल इंडिया लेवल के या ऑल इंडिया में जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस होते हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन माना जाता है। इसके अलावा ये personal and common general knowledge के लिए भी बहुत ज़रूरी होता है। तो इसी सीरीज़ में जो हम सीरीज़ कर रहे हैं पीसीएस की वन लाइनर फॉर्म में Indian polity and governance, तो इसी की चैप्टर वाइज सीरीज़ में आज का हमारा चैप्टर है directive principles of the state policy, मतलब कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व। इसी से related exam point of view से मोस्ट इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर व टेलीग्राम पर। बस आपको सर्च करना है My Legal Code व उसे सब्सक्राइब करना है। आप इस लेक्चर का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से। देखिए, डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं आप हमें। Visit our website that is W W W dot mylegalcode dot com व किसी भी कंफ्यूजन के लिए twenty four into seven WhatsApp us that is triple nine zero five double four double four zero. तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का topic directive principles of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। देखिए, मैं एक बात बोलना चाहता हूं, मेरे पास कुछ कमेंट्स आए थे कि उनको लैंग्वेज में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, तो मैं उनको बोलना चाहूँगा, भले ही हमने ये सारा जो फॉर्मेट है वो इंग्लिश में बनाया है, लेकिन मैं पूरा हिंदी और इंग्लिश बाइलिंगुअल तरीके से समझाता हूँ, फिर भी I think आपको कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो we welcome your messages and suggestions. Okay, तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। First, the purpose of the inclusion of directive principles of state policy in the Indian Constitution is to establish social and economic democracy. देखिए, जो हमारे भारत के संविधान के माध्यम से राज्य के नीति निर्देशक तत्व लाए गए थे, जो संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व लाए गए थे, उनको भारत के संविधान में मेंशन यानी कि शामिल करने का जो मुख्य उद्देश्य क्या था, वो उद्देश्य था सोशल एंड इकोनॉमिक डेमोक्रेसी। देखिए, सामाजिक व आर्थिक लोकतंत्र, कहने का मतलब यह है कि सामाजिक तरीके से भी लोकतंत्र को स्थापित करने के लिए और आर्थिक तरीके से भी। सामाजिक, जिस समाज में हम रहते हैं, सोशल इक्वालिटी एंड ऑल, समाज की हर सिस्टम में भागीदारी, इसको कहते हैं सोशल डेमोक्रेसी। और इकोनॉमिक की बात करते हैं तो ये अर्थ मतलब अर्थव्यवस्था से संबंधित डेमोक्रेसी की बात होती है। तो यहाँ पर जब हम फिर एक बार बोलते हैं कि भारत के संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को लाने के पीछे क्या वजह थी, वो वजह थी कि हमारे देश के समाज में, भारत में सामाजिक व आर्थिक लोकतंत्र को स्थापित करना। I think it is clear. Next, the objectives of the DPSP. देखिए, DP, DPSP stands for directive principles of state policy, इसको एब्रीविएट करेंगे हम डीपीएसपी से, याद रखिएगा। और मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि DPSP, directive principles of state policy की जब भी बात आए कि ये किस देश के संविधान से लिए गए, कहां से बोरो किए गए थे, ये आयरलैंड के संविधान से बोरो किए गए थे। These were borrowed from the Irish constitution, remember it. Okay, now come to the point, the objectives of the DPSP, मतलब कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के को लाने के पीछे क्या-क्या लक्ष्य थे। Number one, to establish a welfare state, मतलब कि एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। कल्याणकारी राज्य क्या होता है? जहां पर ज्यादा से ज्यादा लोगों के, ज्यादा से ज्यादा समाज के लोगों के कल्याण के बारे में सोचा जाए, उसे कहते हैं कल्याणकारी राज्य। ठीक है, तो कल्याणकारी राज्य की स्थापना हो सके इसके लिए किसको लाया गया? DPSP, directive principles of state policy, मतलब कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को क्यों इंक्लूड किया गया, क्यों शामिल किया गया, उसका एक रीजन था कि कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। Next, to ensure socio economic justice, समाज में सामाजिक व आर्थिक न्याय की स्थापना करना। And the last one is to establish a secular state, मतलब कि एक पंथ निरपेक्ष या धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना करना। देखिए, ये मैं सेक्युलर स्टेट की जरूरत को बता देता हूं। हमारे देश में यूनिटी इन डाइवर्सिटी, मतलब कि देश में एकता है लेकिन अलग-अलग तरीके के लोग हैं। तो यहाँ पर धर्म की बात करते हैं तो रिलीजियस डाइवर्सिटी भी है, मतलब धार्मिक रूप से भी अलग-अलग धर्म के लोग, धर्म संप्रदाय के लोग यहाँ पर रहते हैं। तो यहाँ पर उनके बीच में सौहार्द बना रहे, ये भी डीपीएसपी के माध्यम से राज्यों की जिम्मेदारी है अपने स्टेट में इस चीज़ को स्टेब्लिश करना, इस चीज़ को स्थापना करना। तो इस चीज़ को सुनिश्चित करने के लिए एक पंथ निरपेक्ष राज्य की स्थापना किया जाना था। तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों, तत्वों के माध्यम से मतलब सेक्युलर स्टेट बनाए रखने के लिए, धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष राज्य बनाए रखने के लिए पूरी पूरी प्रयास किए गए, पूरे पूरे प्रयास किए गए। सेक्युलर के बारे में बता दूं, आपको पता होगा भारत के संविधान के प्रस्तावना में जो एक सेक्युलर वर्ड जोड़ा गया था 1976 में, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, मतलब कि बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा सेक्युलर वर्ड जोड़ा गया था। इसका मतलब होता है धर्मनिरपेक्ष। एक बार एक लाइन में मैं फिर बता देता हूं, ये इसलिए जोड़ा गया क्योंकि हमारे देश में किसी भी मजहब, किसी भी धर्म संप्रदाय का व्यक्ति अपने तरीके से प्रैक्टिस, पूजा, प्रार्थना की प्रक्रिया को अपना सकता है। उस पर किसी भी तरीके का सरकार की तरफ से या किसी की तरफ से कोई दबाव नहीं है। ओके, यहां तक आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। Next, DPSP spells out the socio economic democracy in the country. वही बात है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को लाने की वजह सिर्फ ये थी कि देश के अंदर सामाजिक व आर्थिक लोकतंत्र को स्थापित किया जा सके। वन लाइनर में याद रखिएगा। Next, the provisions contained in DPSP are not enforceable by any court और नॉन जस्टिशिएबल। देखिए, राज्य के नीति, नीति निर्देशक तत्वों में जो भी प्रावधान किए गए हैं आप उनको कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते। इसको वन लाइनर में याद रखिएगा, नॉन जस्टिशिएबल। ठीक है, आप समझ रहे हैं ना वर्ड जो वहां पर जब भी आप एग्जाम में जाएंगे तो इसके लिए नॉन जस्टिशिएबल वर्ड यूज किया जाएगा, तो आप समझ जाना DPSP is one among them. DPSP को आप एनफोर्स नहीं कर सकते कोर्ट में। इसके अंदर राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंदर जो भी प्रावधान है उनको आप कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते। Next, the concept of welfare state is included in the constitution of India in the directive principles of state policy DPSP and the preamble.
वेरी इंपॉर्टेंट, एक तो आपको पता है, मैं तब से चर्चा कर रहा हूं, वेलफेयर स्टेट हमारे देश के संविधान में जब आप देखेंगे तो वेलफेयर स्टेट जो दो जगह पर यूज किया गया है, एक तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में और एक प्रस्तावना में। जो प्रस्तावना जब भी आप कॉन्स्टिट्यूशन को पहले ही ओपन करेंगे तो सबसे पहले प्रियम्बल आता है, प्रस्तावना आता है, जो हमारे एक तरीके से संविधान का मेन कंटेंट बता देता है कि संविधान का पर्पज क्या है, संविधान पूरे बनाए जाने का उद्देश्य क्या है। तो उसी में वेलफेयर स्टेट की बात कही गई है और किसमें कही गई है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। Next, DPSP has been borrowed from the constitution of Ireland. Irish constitution मतलब कि आयरलैंड के संविधान से directive principles of state policy मतलब कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को का जो कॉन्सेप्ट है किस देश के संविधान से लिया गया, आयरलैंड के से। ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, यहां पर रिपीट कर दिया है, I hope आपको अब याद हो जाना चाहिए। Next, directive principles of state policy according to the constitution of India are fundamental to the governance of the country. देखिए, भारत के संविधान के अनुसार राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो हैं वो क्या हैं, देश में शासन प्रक्रिया को चलाए जाने के, समझ लीजिए देश में शासन प्रक्रिया को चलाए जाने की मूल भावना को बताते हैं। मतलब कि देश में शासन प्रक्रिया चलाते में हमें किन किन बातों का याद रखना है, किस तरीके से शासन किया जाना है, वो सब किसमें निहित है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो कि भारत के संविधान में जोड़े गए हैं। I hope आपको यहां तक समझ में आया होगा। Next, equal pay for equal work has been ensured in the Constitution of India as one of the directive principles of state policy. देखिए, भारतीय संविधान में समान काम के लिए समान वेतन, समान वेतन समान काम के लिए, यह किसमें इंश्योर किया गया है, भारत के संविधान के द्वारा समान वेतन समान काम के लिए यह राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल किया गया है। याद रखिएगा, वन लाइनर में आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next, equal pay for equal work for both men and women is included in the directive principles of state policy. देखिए, वैसे मुझे आपको पहले में ही समझा देना चाहिए था, पहले पॉइंट में ही, समान वेतन समान काम के लिए किस पर्पज में कहा गया था। एक्चुअली आपने देखा होगा हमारे देश में अभी भी क्या होता है कि वुमेन को लेस कैपेबल समझा जाता है। जब भी आपने देखा होगा फैक्ट्रीज में आजकल खासकर बिहार, यूपी ईस्ट और जो भी गरीब जो लोग हैं अलग अलग राज्यों के, वो आकर के उनमें महिलाएं भी काम करती हैं। काम नहीं करती हैं तो वो बच्चों वगैरह को संभालती हैं, उनके खाने पीने का इंतजाम, मतलब किसी न किसी रूप में महिलाएं भी आजकल इंडस्ट्रीज लेबर वर्क में काम कर रही हैं। लेकिन कुछ इस तरीके की मेंटेलिटी है कि महिला काम तो पूरा ही करती है, लेकिन उसको as comparing to the main उसे लेस कैपेबल समझा जाता है, मतलब कम काम करने वाला समझा जाता है। तो उसके जो पे में भी कुछ डिफरेंसेस होते थे। लेकिन ये किसमें सिक्योर किया गया कि समान काम के लिए समान वेतन मिलेगा, चाहे इंसान में मतलब मर्द हो, पुरुष हो या कोई स्त्री हो। तो ये हमारे राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में इस बात का प्रावधान किया गया कि चाहे आदमी हो चाहे औरत हो, लेकिन उन दोनों के समान अगर काम कर रहे हैं, समान आवर्स के लिए कर रहे हैं, तो उनको समान वेतन मिलेगा। ठीक है, according to constitution of India, Bharat के संविधान के अनुसार तो यही प्रावधान है। इन रियल क्या हो रहा है ये हम कोई जानते नहीं है, या जानते भी हैं तो बोलते नहीं हैं। चलिए हम तो आगे बढ़ते हैं। Next, Panchayati Raj system in India is laid down under. देखिए पंचायती राज सिस्टम, जब भारत में पंचायती राज सिस्टम आपको पता है कि पंचायत का राज चलता है, पंचायती राज के माध्यम से हमारे देश में एक तरीके का शासन चलाया जाता है। तो यहां पर मैं आप सब लोगों से एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि पंचायती राज सबसे पहले देश में किस सन में, किस जगह से, किस डिस्ट्रिक्ट में और किस स्टेट में लागू हुआ था? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मुझे उम्मीद है कि सबको पता होगा। आप कमेंट सेक्शन में जाकर इसका आंसर कीजिए। तो यहां पर हम चर्चा कर रहे थे Panchayati Raj system in India is laid down under. Panchayati Raj system Bharat में किसके अंतर्गत स्थापित किया गया है? Directive principles of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंदर ही पंचायती राज सिस्टम का व्याख्यान किया गया है या इन्हें पंचायती राज सिस्टम को शामिल किया गया है। Next, the article directing state government to organise village panchayat is article 40। Bharat के संविधान में आर्टिकल जो 40 है, अनुच्छेद 40 में भारत का संविधान राज्य सरकारों को यह निर्देश देता है कि वो विलेज पंचायत मतलब ग्राम पंचायतों का गठन करें। ये किसमें कहा गया है? Article 40, very important. Next, under the constitution of India organisation of village panchayat is a directive principle. ठीक है, तो देखिए भारत के संविधान के अनुसार ग्राम पंचायतों का गठन किसके अंदर आता है? नीति निदेशक तत्वों के अंदर। Next, article 41, right to work, education and public assistance in certain cases, मतलब कुछ विशेष केसेस में, कुछ विशेष मामलों में काम करने का, शिक्षा का व लोक सहायता, पब्लिक असिस्टेंस, इन तीनों का राइट की जब बात होती है, अधिकार की बात होती है, कुछ विशेष मामलों में काम करने का, शिक्षा का व पब्लिक असिस्टेंस मतलब कि लोक सहायता के अधिकार के बारे में किस अनुच्छेद में कहा गया है? Article 41। Next, article 44, uniform civil code for the citizens. देखिए इसे कहते हैं समान नागरिक संहिता और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि ये इकलौता भारत के संविधान का ऐसा आर्टिकल है जो आज तक लागू नहीं हो पाया। और जहां तक मुझे पता है, अगर आप न्यूज़ वगैरह में अपडेट रहते हैं तो आपको पता होगा यूसीसी बिल के बारे में आजकल बहुत चर्चा भी चल रही है। ठीक है, और कहा यह जाता है कि ये भारत में सिर्फ एक ही जगह लागू है, वो है गोवा। ठीक है, लेकिन आपको यहां पर इतना याद रखना है कि आर्टिकल 44 किसके बारे में बात करता है, मतलब भारत का संविधान अनु, का अनुच्छेद 44 किसके बारे में बात करता है? समान नागरिक संहिता, मतलब कि uniform civil code, in short UCC.
Next article 48, organisation of agriculture and animal husbandry. देखिए एनिमल हस्बेंड्री, हस्बेंड्री से आप कंफ्यूज मत होइएगा, एनिमल हस्बेंड्री का मतलब होता है पशुपालन, ठीक है। तो कृषि व पशुपालन के बारे में गठन किस आर्टिकल के द्वारा किया जाता है? वो है अनुच्छेद 48। Next M G N R E G A, जिसे मनरेगा भी बोलते हैं, provides employment to at least one member of the eligible household for a minimum period of hundred years, hundred, sorry, hundred days in a year. देखिए मनरेगा एक स्कीम चलाई थी, कांग्रेस गवर्नमेंट में चलाई गई थी, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. इस योजना में क्या होता था कि 100 दिन, मतलब साल में 100 दिन कुछ ऐसे आते थे जिसमें कि ग्रामीणों के लिए फसल वगैरह को लेकर के कुछ ऐसी मतलब प्रॉब्लम्स को ज़्यादा फेस करना पड़ता था। उन विपरीत एडवर्स 100 दिनों में, 100 डेज के अंदर, उन 100 दिनों में गांव के लोगों को माइग्रेट करके, मतलब विस्थापित होकर के काम वगैरह के लिए बाहर अपने परिवार को छोड़ करके बाहर ना जाना पड़े, उसके लिए कोशिश की गई कि गांव के अंदर ही कुछ विकास कार्य हों जिनमें कि उन्हें लगाया जा सके, जिससे गांव का विकास भी हो, लोग अपने गांवों में ही रहें, अपने परिवार के पास रहें। उन 100 दिनों में उनको मतलब कि एक परिवार के कम से कम एक सदस्य को उस योजना के अंतर्गत काम दिया जाए और उन 100 दिनों के लिए प्रतिदिन के वे-, वेज के हिसाब से, मतलब प्र-, प्रतिदिन का जो भी उनका गुजारा भत्ता होता है, जो भी स्कीम में उन्हें पैसा दिया जाता है, वो पैसा दिया जाए और उन 100 दिनों के लिए वो अपने परिवार को छोड़ करके काम धंधे के लिए बाहर के राज्यों में या बाहर ना जाएं। ठीक है, तो इस ग्रामीण लोगों के परिवारों की सुरक्षा के हिसाब से भी बोल सकते हैं ये एक्ट लाया गया। और उन इस एक्ट में क्या किया जाता है, 100 दिनों के लिए हर परिवार के कम से कम एक सदस्य को काम दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल 51, अनुच्छेद 51, the promotion of international peace and security. देखिए इसे याद रखिएगा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है अनुच्छेद 51। इसमें क्या होता है कि विश्व के मतलब अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के बारे में हमेशा हम योगदान देंगे। Article 51 is related to Indian foreign policy. देखिए यहाँ पर विश्व की शांति और सुरक्षा की बात चल रही है तो जाहिर सी बात है ये भारत की विदेश नीति का हिस्सा है, मतलब कि अनुच्छेद 51 भारत की विदेश नीति का हिस्सा है। अगर आपसे रिवर्स करके भी कोई क्वेश्चन पूछ लेता है कि भारत की विदेश नीति का हिस्सा कौन सा आर्टिकल है, कौन सा अनुच्छेद है, तो वो होगा आर्टिकल 51। यहां तक बिल्कुल clear. Next article 36 to 51, directive principles of state policy. Simple है, अनुच्छेद 36 से लेकर के 51 तक जो आर्टिकल्स का एक ग्रुप बनाया गया है, ये जो पार्ट है ये वैसे पार्ट फोर्थ है, मतलब कि भारत के संविधान में कितने पार्ट्स हैं, 22 पार्ट है ना, तो उनमें से ही चौथा पार्ट है, उसमें directive principles of state policy के बारे में कहा गया है और इस ग्रुप में बांटा गया है। मतलब अनुच्छेद 36 से लेकर 51 तक किसके बारे में कहा गया है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में। नेक्स्ट आर्टिकल 43 क्लॉज ए, अनुच्छेद 43 A of the constitution of India provides for, मतलब भारत के संविधान में अनुच्छेद 43 ए का क्या महत्व है, participation of workers in management of industry, मतलब कि देश के अंदर जो उद्योग धंधे हैं उनमें जो प्रबंधन है, प्रबंधन मैनेजमेंट होता है ना, पूरा एक इंडस्ट्री बहुत बड़ी होती है, उसमें एक पूरा मैनेजमेंट वर्क करता है टॉप लेवल से लेकर डाउन लेवल तक, और सबसे डाउन में लेबर वगैरह भी आती है, तो एक मैनेजमेंट होता है, ठीक है। तो उस मैनेजमेंट में लोगों की हिस्सेदारी, मैनेजमेंट ऐसा तो है नहीं कि कोई वर्ड है, कोई मैनेजमेंट नाम का कोई आदमी है वो अकेला ही पूरी इंडस्ट्री को चलाता है, नहीं। This is the group of managers, अलग अलग फॉर्म में कई लोगों का ग्रुप है। कोई आपके फ्रंट ऑफिस को संभालता है, कोई आपके बैक डोर को संभालता है, कोई टेक्निकल डिपार्टमेंट को संभालता है, कोई आपके क्लीनलीनेस को संभालता है, कोई आपके कैंटीन को संभालता है। तो इस तरीके से कोई प्रोजेक्ट मैनेजर होता है, कोई रिसर्च एंड डेवलपमेंट मैनेजर होता है, कोई एचआर मिनिस्टर, वो sorry HR manager, sorry human resource manager होता है। इस तरीके से पूरा management is what, management is the group of personnels, ठीक है। तो उस मैनेजमेंट में, किसी भी उद्योग में, उद्योग धंधे में, प्रबंधन में लोगों की हिस्सेदारी जरूरी है। ये किसके ये किसमें कहा गया है? आर्टिकल 43 ए, भारत के संविधान के अनुच्छेद 43 में कहा गया है। Next, uniform civil code article 44, इसी के बारे में हम थोड़ा चर्चा की थी हमने पहले, was not added to the DPSP by. देखिए आपको ये तो पता है कि 36 से लेकर 51 तक, अनुच्छेद 36 से लेकर 51 तक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में कहा गया है, लेकिन उसी के बीच में आता है आर्टिकल 44, मतलब कि अनुच्छेद 44। इस पर बहुत बड़ा अभी मैंने एक लेक्चर दिया था, लेकिन मैं एक बार फिर रिपीट कर देता हूं कि यह भारत में लागू नहीं है। आर्टिकल 44 जो था वह भारत में लागू नहीं है, सिवाय एक राज्य के, गोवा में ये लागू है, अदरवाइज भारत के संविधान का यह अनुच्छेद देश में लागू नहीं है। और देखिए भले ही ये 36 से 51 के बीच में आता है 44, लेकिन 42वें संविधान संशोधन के द्वारा 1976 में इसे directive principle of state policy, मतलब कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के पॉलिसी जो नीतियां हैं उसके दरमियान, मतलब उसके दायरे से इसे अलग कर लिया गया। मतलब एक बार फिर बता देता हूं, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में अनुच्छेद 44 को, क्योंकि ये 36 से लेकर के 51 के बीच में आता है, directive principles of state policy का पहले एक पार्ट था, इसको अलग कर दिया गया, ठीक है, और वो टेक्निकल वे में अलग किया गया। आगे के लेक्चर्स में जब कभी इस पर डिस्कस करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा। अभी आगे बढ़ते हैं। Next, the constitution grants right against exploitation to children, women, tribal. Dalit word is nowhere mentioned in the Indian constitution. देखिए जब भी हम बात करते हैं, भारत के संविधान ने एक राइट दिया हुआ है, जो फंडामेंटल राइट में ही आता है, शोषण के विरुद्ध अधिकार। किसके विरुद्ध? शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो ये शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये शोषण होता किस किस का है? चिल्ड्रन, बच्चों का, वुमेन, औरतों का, ट्राइबल, जनजातियों का। हम सब जानते हैं ये तीन लोग होते हैं, इनसे अलग अलग तरीके से शोषण होता रहा है और आज भी होता है। तो इनको प्रोटेक्शन देने के लिए एक मूलभूत अधिकार जोड़ा गया, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, शोषण के विरुद्ध अधिकार। और यहां पर एक नॉलेजेबल चीज ये है जो मैंने आपको मेंशन की है, देखिए, भारत के संविधान में कहीं पर भी दलित वर्ड का यूज नहीं हुआ है, याद रखिएगा। Next, directive principles of state policy includes, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की जब भी बात करते हैं तो इनमें क्या-क्या शामिल होता है। Number one, prohibition of the consumption of intoxicating drinks, मतलब कि कहीं पर भी जो नशीले पदार्थ हैं उनके पीने पर रोक लगाना, यह राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में आता है कि नशीले पदार्थों की बिक्री पर और उन्हें ग्रहण करने पर रोक लगाना। नेक्स्ट, काउ प्रोटेक्शन। देखिए, गौ संरक्षा को लेकर बहुत बड़ा मुद्दा चलता रहा है, लेकिन आप याद रखिएगा कि गौ संरक्षण मतलब गायों की सुरक्षा भी भारत के संविधान के अंतर्गत राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का हिस्सा है। नेक्स्ट, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन मतलब पर्यावरण सुरक्षा भी किसका हिस्सा है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व। Next, the Gandhian principles that are reflected in the DPSP. देखिए, directive principles of state policy जो है, यानी कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व, इनमें कुछ प्रावधान ऐसे किए गए हैं जिनमें गांधी जी की सिद्धांतों की झलक दिखाई देती है। वो कौन-कौन से हैं? Number one, organising village panchayats, मतलब कि आज की डेट में आप जानते हैं देश में पंचायती राज सिस्टम है, ग्राम पंचायतें हैं। ग्राम पंचायत में क्या होता है कि एक लिमिटेड कम्युनिटी, मतलब एक लिमिटेड एरिया के गांव के लोग मिलकर के अपने ही बीच में से एक पंच को चुनते हैं और वही अपने द्वारा चुने हुए एक मैकेनिज्म के थ्रू एक पर्सन से खुद पर रूल करवाते हैं, तो इसे कहते हैं स्वशासन। ठीक है, तो गांधी जी हमेशा चाहते थे कि देश में स्वशासन हो, मतलब लोग खुद पर खुद के ही द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि के द्वारा रूल करवाएं। ठीक है, next, promoting cottage industries in rural areas. Gandhi ji हमेशा ये भी चाहते थे कि ग्रामीण क्षेत्रों में कॉटेज इंडस्ट्री जो होती है उसको बढ़ावा दिया जाए, तो इन दोनों में गांधी जी के सिद्धांत झलकते हैं। Next, directive principles of state policy differ from fundamental rights because DPSP are not enforceable whereas fundamental rights can be enforced. देखिए, मेजर डिफरेंस याद रखिएगा, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में और मौलिक अधिकारों में एक मेन जो मेजर डिफरेंस, मुख्य जो अंतर है वो क्या है, याद रखिएगा कि डीपीएसपी का प्रावधान, जो डीपीएसपी में जो प्रावधान मतलब कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में जो प्रावधान किए गए हैं उनको आप कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते, लेकिन अगर किसी के व्यक्तिगत मौलिक अधिकारों को ब्रीच किया जाता है, तोड़ा जाता है या उनको इन्फ्रिंज किया जाता है, उल्लंघन किया जाता है, तो ऐसे में इंसान अपने फंडामेंटल राइट्स को बचाने के लिए कोर्ट में जाकर के अपील कर सकता है डायरेक्टली। ठीक है, तो ये मेजर डिफरेंस है डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स में। Next, the constitution is silent in the directive principles of state policy about adult education. देखिए, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में एक चीज ऐसी है जिसके ऊपर भारत का संविधान आज तक बिल्कुल साइलेंट है, और वो क्या है? अडल्ट एजुकेशन, मतलब कि वयस्क शिक्षा। ठीक है, वन लाइनर में याद रखिएगा। Next, free legal aid, article 39 A was added to the constitution of India at a later time, 42nd constitutional amendment act 1976, very important. देखिए, आपको पता होगा कि हमारे देश में एक प्रावधान किया गया है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के माध्यम से अनुच्छेद उनतालीस ए में, वो क्या है? फ्री लीगल एड, मतलब कि मुफ्त कानूनी सहायता। क्या है इसका मतलब? मुफ्त कानूनी या विधिक सहायता। देखिए, आप जानते हैं कि बात बात पर केस लगना इन जनरल बहुत ही नॉर्मल बात हो गई है देश के अंदर, लेकिन जब पार्टीज एक दूसरे से केस लड़ती हैं तो उसमें एक कुछ पार्टी ऐसी होती हैं जिन पर खाने तक के वांदे होते हैं, उन पर पैसा नहीं होता, वो अपना वकील नहीं कर सकते। तो ऐसी कुछ सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए भारत का संविधान अनुच्छेद उनतालीस ए के द्वारा ये प्रावधान करता है कि ऐसी पार्टी को जो आर्थिक रूप से बिल्कुल कमजोर है उनको मुफ्त कानूनी सहायताएं उपलब्ध कराए और उनको मुफ्त मतलब कानूनी सहायताएं लेते वक्त जो भी उनके खर्चे हैं उनको एग्जेम्प्ट करे, उनको बिल्कुल हटा दे और उनको मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करे। लेकिन ये सुविधा जब देश का संविधान लागू हुआ था तब नहीं थी। ये बयालीसवें संविधान संशोधन एक्ट 1976 के द्वारा बाद में जोड़ा गया था। किसमें? अनुच्छेद उनतालीस ए में। Next, the state shall endeavour to protect and improve the environment and to safeguard the forest and wild life of the country is a directive principles of state policy. देखिए, इसमें कहा गया है कि यह राज्य की जिम्मेदारी है कि वह किसी भी तरीके से पर्यावरण को सुरक्षा प्रदान करे, पर्यावरण को बढ़ावा दे और जो हमारे देश में जंगल और जो जंगली लाइफ है, वाइल्ड लाइफ जो बोलते हैं, उसको संरक्षित करे। तो ये किसका हिस्सा है? राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का हिस्सा है, इसे याद रखिएगा। Next, some important directive principles of state policy are, कुछ महत्वपूर्ण राज्य के नीति निर्देशक तत्व कौन से हैं? Number one, equal right to an adequate means of livelihood, मतलब कि इंसान को जीवन जीने का पर्याप्त अधिकार है, पर्याप्त जीवन जीने का अधिकार है। जैसे कि अगर इंसान को प्यास लगती है, उसे पानी चाहिए, स्वच्छ पानी चाहिए, तो ये उसका अधिकार है, ठीक है, उसे पानी दिया जाना चाहिए। ये राज्य की जिम्मेदारी है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में इसे शामिल किया गया है, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ चीजें हैं कि जीवन जीने के लिए जो पर्याप्त माध्यम है वो हर इंसान को दिए जाने चाहिए। Next, just and humane conditions of work, मतलब कि लोग काम वगैरह करते हैं उनके लिए पर्याप्त तरीके का माहौल तैयार करना भी राज्य का नीति निर्देशक तत्व है, याद रखिएगा। Next, the directive principles of state policy is a cheque which is paid on banks convenience, it's said by K T Shah. देखिए, के टी शाह बेहतर और एक जानी मानी पर्सनैलिटी थे, आप इसे याद रखिएगा, वन लाइनर है। इन्होंने कहा था ये statement, the directive principles of state policy is a cheque which is paid on banks convenience, ठीक है।
Directive Principles of State Policy fulfilled, National Social Assistance Programme launched by the Government of India. देखिए, भारत सरकार ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया जिसका नाम है national social assistance programme, Hindi में बोलें तो राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम। इसको लॉन्च किसके माध्यम से किया जाता है? Directive principles of state policy. मतलब इसको लॉन्च करने में जितनी भी ज़रूरतों को पूरा करना होता है उनको पूरा करने में कौन मदद करता है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व। यहां तक आपको मैंने पूरा ये समझा दिया है directive principles of state policy. I think आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। देखिए, इससे पहले पार्ट्स अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे कहने पर आई बटन पर जाइए, क्लिक कीजिए और उन्हें एक बार देख जरूर लीजिए, क्योंकि आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत बेटर हो जाएगी। और ये मेरा दावा है कि आप एक बार अगर इस सीरीज को देख लेते हैं तो Indian polity and governance आपसे किसी भी एग्जाम के लिए बचेगा नहीं। अपने मन की तसल्ली के लिए चाहें तो आप उसे रिवाइज कर सकते हैं, अदरवाइज आप एक बार देखिए, आपके सारे डाउट्स इस सीरीज को देखने के बाद क्लियर हो जाएंगे। और ये one of the major parts है, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, ठीक है। तो ये था हमारा आज का lecture Indian polity and governance, वो भी वन लाइनर फॉर्म में। अगले लेक्चर को मैं जल्दी ही अपलोड करूंगा, लेकिन तब तक आप वीडियोस को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, वो शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डायरेक्टली कनेक्ट कीजिए हमसे हमारी वेबसाइट के through, that is W W W dot my legal code dot com. वह किसी भी कंफ्यूजन के लिए twenty four into seven WhatsApp कीजिए, the number is triple nine zero five double four double four zero. For more videos stay tuned my legal code. Thanks to subscribe, good luck and bye bye.